खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।
नमस्कार, आप देख रहे हैं India Time 24 News, आपके साथ मैं हूं प्रवीण। राजधानी delhi में चुनावी घमासान जारी है। आज हम बिजवासन विधानसभा के महिपालपुर में पूर्व विधायक सतप्रकाश राणा के कार्यकाल में हुए विकास कार्यों की Ground Reality चेक करेंगे और वहां की जनता से पूछेंगे कि वो अगले विधायक के रूप में किसका चेहरा देखना चाहते हैं। बिजवासन विधानसभा का महिपालपुर, जहां की जनता आज भी पूर्व विधायक सतप्रकाश राणा के कार्यकाल में हुए विकास कार्यों को याद करती है। महिपालपुर में बनी डिस्पेंसरी, पार्क, शमशान घाट व चौपाल जैसी सुविधाओं का लाभ हजारों क्षेत्रवासी उठा रहे हैं। सुनिए सतप्रकाश राणा के बारे में क्या कहती है महिपालपुर की आवाम।
सत्यप्रकाश राणा जी से पहले बीजेपी हमारे गांव की चौपाल बनवाई, कम्युनिटी हॉल बनवाए, शमशान घाट बनवाए, बोरिंग कराए, सारे काम उन्होंने कराए हैं। हम तो दोबारा मोदी सरकार मोदी सरकार को देखना चाहते हैं। और जो केजरीवाल बोलता मेरे से सीएम नहीं है, भाई कौन ये योगी आदित्यनाथ को लाके बैठाओ, पता चलेगा किसको बोलते सीएम।
सत्य प्रकाश जी, जो उन्होंने अच्छा विकास करा है, सबके लिए कोई दिक्कत नहीं आई है। ठीक है सर, यही चाहते हैं हम।
ऐसा है जी, संतुष्ट तो बहुत है और पर ये चीज़ हैगी कि हमें आगे के लिए भी सत्यनारायण प्रकाश ही चाहिए और हमारे जो भी काम रुके हुए हैं वो काम पूरे होने चाहिए आगे के लिए।
उनके टाइम पे भाई साहब यहाँ पे बहुत विकास हुआ था। यहाँ के जो ये नाली मोरी रास्ता ये उन्होंने बनवाया था। देवेंद्र भाई साहब तो आपके यहाँ के झाके भी ना, उनके वहाँ कोई कार्य के लिए गए, उन्होंने साफ मना कर दिया।
अगला विधायक सतप्रकाश राणा होना चाहिए, वही ने इसको बनाया, नहीं तो ऐसे टूटा फूटा पड़ा हुआ।
सतप्रकाश राणा के कार्यकाल में महिपालपुर गांव में बनी ये डिस्पेंसरी सैकड़ों क्षेत्रवासियों की सेहत का ख्याल रखती है।
जो इसकी हालात बहुत बुरी हो गई थी एक टाइम पे, तो सत्यप्रकाश राणा जी ने, जो बीजेपी से विधायक रह चुके हैं, उन्होंने इसको रिपेयर कराया था। आप देखते भी होंगे एंगल वगैरह निकली हुई हैं जो इसमें से, इसके अंदर पानी जाता था नालियों का। तो सत्यप्रकाश राणा जी के पास हम गए तो उन्होंने हमारा समाधान किया और इसको रिपेयर करा के अच्छी बनवाई।
ये तो बीजेपी का है, सतप्रकाश राणा जी ने बनवाई थी, उसी टाइम ठीक कराई थी सारी।
विकास तो काफ़ी हुआ है और हमारे बीजेपी के जो विधायक थे सतप्रकाश राणा जी ने, उन्होंने किया है।
होना चाहिए
हमारा विधायक तो सत्यप्रकाश राणा जी जैसे होना चाहिए, बीजेपी से जो।
भाई हमारे पूरे देश में ही जो है ना बीजेपी ने ही करवाया है और कोई भी पार्टी नहीं है। पूरा गुलाम बन जाएगी अगर कांग्रेस अगर ये आ गई या फिर आम आदमी पार्टी आती है तो ये पूरा देश है ना गुलाम होना है।
इस खूबसूरत पार्क का निर्माण भी पूर्व विधायक सतप्रकाश राणा के कार्यकाल में ही हुआ, जिसका लाभ आज हजारों क्षेत्रवासी उठा रहे हैं।
पार्क के बारे में तो बढ़िया हो गया, आने जाने मतलब बैठने के लिए सबको सुकून है। और जब ये हुआ तो सत्य प्रकाश राणा जी की देन है जो पार्क, नहीं तो यहाँ कहाँ था पार्क, कहाँ कुछ भी नहीं था।
जब India Time 24 News का कैमरा महिपालपुर गांव में चला तो ज्ञात हुआ कि सत्यप्रकाश राणा ने अपने कार्यकाल में न सिर्फ कई चौपालों का निर्माण किया बल्कि पहले से मौजूद चौपालों का सौंदर्यकरण भी करवाया ताकि गांव का गरीब तबका अपनी बेटियों की शादी के लिए इसका इस्तेमाल कर सके, लोग पंचायत कर सकें और बुजुर्ग आराम फरमा सकें।
ये चौपाल जो थी, जब राणा जी थे एमएलए उस टाइम बनी थी चौपाल ये।
ये सतप्रकाश ने ही बनवाई थी और पैसे दिए थे अपने फंड से, एमएलए फंड से काम तो खैर करवाई है।
ये सतप्रकाश जी की देन है जी और बढ़िया है जी, बड़ा अच्छा काम किया उन्होंने।
हाँ, उन्होंने काम किया है, डिस्पेंसरी बनवाई है, चौपाल बनवाई है।
आप बताइए, राणा जी के कार्यकाल में कितना विकास हुआ है?
नहीं, काफ़ी विकास हुआ है जी गांव का। गांव में बहुत कुछ हुआ है उसके। उन्होंने बहुत बहुत गांव का बहुत विकास के लिए कई कई जगह कबीर भवन बनवाया है, ये बनवाया है, कई चीज़ें उन्होंने अपने अपने बनवाई है।
ये सतप्रकाश राणा जी ने बनवाई थी, जो अभी तो विधायक है नहीं, लेकिन इन्होंने काफ़ी अपने समय में काफ़ी कार्य किया।
ये जो चौपाल्स वगैरह किसकी देन है?
ये सब सतप्रकाश राणा जी की देन है जी। ये चौपाल, बड़ी चौपाल बनवाई थी, हमारा सेंट्रल लाइब्रेरी ये बनवाया हमारा, और काफ़ी विकास किया गाँव में हमारे पहले भी।
अगला विधायक सतप्रकाश राणा ही होना चाहिए हमारा, क्योंकि उन्होंने पिछले टाइम में बहुत विकास किया था। गांव के लिए चौपाल बनवाई, नदी गली गलियाँ ठीक कराई, जहाँ चार आदमी सार्वजनिक बैठते हैं वो जगह ठीक कराई। हम तो यही चाहते कि अगर उनको टिकट मिल गया तो उनके साथ ही रहेंगे हम।
अगले विधायक राणा साहब ही होने चाहिए जी, क्योंकि इन्होंने बहुत काम करवाए हैं यहाँ। लाइब्रेरी का हमारी ज्योति कॉलेज चौपाल बनवाई इन्होंने, जोड़ पे काम कराया और कई काम कराए इन्होंने बहुत अच्छे अच्छे।
ऐसा जी, हमारे क्षेत्र में कार्य का जो काम हुआ है, सबसे पहले सतप्रकाश राणा ने हमारी चौपाल बनाई। उसके बाद में कुआं, ये जो पानी का जो वो है ना, इसकी नींव सतप्रकाश राणा की रखी गई है। फिर हम आगे चाहते हैं कि सतप्रकाश राणा ही आना चाहिए।
बीते पांच वर्षों में क्षेत्र की विकास व्यवस्था पूरी तरह से चौपट हो चुकी है। आम आदमी पार्टी से जनता के चुने हुए विधायक देवेंद्र सहरावत भी जनता का साथ छोड़कर जा चुके हैं। यही वजह है कि जनता एक बार फिर सत्यप्रकाश राणा का चेहरा विधायक के रूप में देखना चाहती है। और अभी लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, और ब्रेक के बाद भी हम इसी तरह इसी विधानसभा के और भी क्षेत्रों में घूमेंगे और वहां भी करेंगे विकास की पड़ताल। भगत चंद्रा हॉस्पिटल विश्व की सभी आधुनिक और बुनियादी सुविधाओं से परिपूर्ण एक world class multi speciality hospital. Mahavir enclave Palam Dabri road पर स्थित साउथ वेस्ट दिल्ली का एकमात्र मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल, जहां 24 घंटे आपकी सेवा में उपलब्ध हैं वेल क्वालिफाइड डॉक्टर्स और helping staff. Doctor CM Bhagat द्वारा स्थापित भगत चंद्रा हॉस्पिटल, आपकी सेहत का ख्याल रखना ही इसकी प्राथमिकता है, वो भी अफोर्डेबल रेट्स में।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से स्वागत है आपका। तो चलिए फिर आपको महिपालपुर के ही कुछ और जगहों पर लेकर चलते हैं और दिखाते हैं क्या कुछ विकास वहां हुआ है पूर्व विधायक सतप्रकाश राणा के कार्यकाल में। स्थानीय निवासियों का कहना है कि महिपालपुर क्षेत्र में पूर्व विधायक सतप्रकाश राणा के कार्यकाल में बने बारात घरों और पार्कों की हालत अब खस्ता हो चुकी है, क्योंकि इस पर केजरीवाल सरकार गौर नहीं कर रही है। और महिपालपुर के ही एक और चौपाल में इस वक्त हम मौजूद हैं और यहाँ की जो हालत है वो वाकई चौंकाने वाली है। जो पूर्व विधायक हैं, थे यहाँ के सतप्रकाश राणा, उनके कार्यकाल में इस चौपाल का निर्माण किया गया, लेकिन बीते पाँच वर्षों में इस चौपाल पर कोई ध्यान नहीं दिया गया और इसकी हालत पूरी तरह से जर्जर हो चुकी है। कुछ लोगों से पूछते हैं, सर ये जो हालत बनी हुई है ये क्यों बनी हुई है इसकी?
इसको कोई संभालने वाला नहीं है। पहली बात तो इसमें कोई लाइट ना पानी, ठीक है, ये जो है और इस हालत में उनके कार्यकाल में जो राणा जी के में उन्होंने बना के दिए ये हमें धरोहर, और उसके बाद ये हालत आप देख ही रहे हो इसकी।
तब राणा जी ने कराया था, काम कराया था, बढ़िया कराया था। चौपाल देख लो बढ़िया कर...
ये 2013 में बनाई गई।
आपके सामने देख, उसके बाद में राणा जी हार गए, राणा के हारने पर, आम आदमी पार्टी की सरकार आई, उसके बाद में कुछ काम नहीं हुआ।
पूर्व विधायक के प्रयासों से महिपालपुर में बना ये शमशान घाट आज भी सतप्रकाश राणा के जन कल्याण कार्यों की दुहाई देता है।
उस टाइम की बहुत अच्छी है, ये काफ़ी उजाड़ थी। सत्य प्रकाश राणा ने को बहुत अच्छे तरीके से बनाया और बहुत अच्छे तरीके से काम हुआ और यहाँ की देखभाल भी हो रही है, साफ़ सफाई भी रहती है।
क्षेत्र की महिलाएं हो या गांव के ताऊजी, चाय वाला हो या मजदूर, हर कोई सतप्रकाश राणा के विकास कार्यों की दास्तां सुनाता है। गुड़गांव हाईवे के पास सतप्रकाश राणा के करकमलों से बना ये कबीर भवन पूर्व विधायक के कार्यकाल में हुए विकास कार्यों की दास्तां सुनाता है।
जो नेता हमारे सतप्रकाश राणा जैसे थे उन्हीं को टिकट मिलना चाहिए और उन्हीं को आना चाहिए। जितना काम उन्होंने किया है, कबीर भवन उन्होंने बनवाया सतप्रकाश राणा ने, और एक दो जगह और बनवाई। लड़के का आचरण बहुत ठीक है, काम करने वाला लड़का है। अगर भगवान उसको टिकट देता है तो मैं तो ये विनती करता हूँ सारे समाज से, सारे बिजवासन विधानसभा से कि सतप्रकाश राणा को वोट देकर उसको सफल बनाए।
अगला विधायक सतप्रकाश राणा होना चाहिए, वही ने इसको बनाया, नहीं तो ऐसे टूटा फूटा पड़ा हुआ।
महिपालपुर में India Time 24 News की पड़ताल में ये साफ हो गया कि क्षेत्रवासियों को बीते पांच वर्षों में दिल्ली सरकार के विकास कार्यों की जानकारी बेशक न हो, लेकिन पूर्व विधायक सतप्रकाश राणा का काम आज भी बोलता है। उनके कार्यकाल में निर्मित व संचालित चौपाल, डिस्पेंसरी, बारात घर, शमशान घाट और पार्कों की ये तस्वीरें विकास के ऐसे मॉडल को प्रदर्शित करती हैं जिससे हजारों लोग लाभान्वित हैं।
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।